नमस्कार बच्चों। Wave Optics की बोर्ड की रिवीजन सीरीज के अंदर लेक्चर नंबर सेवन के अंदर आज हम Huygen प्रिंसिपल यूज करते हुए laws of refraction on the basis of Huygen theory explain करने जा रहे हैं। तो ध्यान से आप इसको देखें। तो इसके अंदर आप क्या देख पा रहे हो कि एक सोर्स ऑफ लाइट है, यहाँ से रे निकल रही है वन टू थ्री। ये जो एफ है वो एक स्फेरिकल वेव फ्रंट है जिसके ऊपर पॉइंट दिखाए हैं one two three four five. ये हर पॉइंट जो स्फेरिकल वेव फ्रंट का है वो एक्ट कर रहा है सोर्स ऑफ सेकेंडरी वेवलेट्स। यहाँ से वेव जो हैं वो आगे निकलेंगी। ये स्फेरिकल आगे दिखाए हुए हैं स्फीयर्स। ये जो पॉइंट्स हैं ये एक्ट कर रहे हैं सोर्स ऑफ लाइट। यहाँ से सेकेंडरी वेवलेट आगे पीछे इन ऑल डायरेक्शन निकलेंगी। Every point on the primary wave front. तो टाइम जीरो पे बनने वाला वेव फ्रंट जो है वो प्राइमरी कहलाएगा। इससे हमें सेकेंडरी वेवलेट्स निकलेंगी, ये सेकेंडरी वेवलेट्स स्फेरिकल होंगी और ट्रेवल करेंगी स्पीड ऑफ लाइट से इन ऑल डायरेक्शंस। हाँ जी बच्चों, आ, समझ आ रहा होगा। तो हमने क्या किया है, Huygen प्रिंसिपल को एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे हैं। Huygen प्रिंसिपल को यूज करके फिर हम चलेंगे Laws of Refraction के बेसिस के ऊपर। Laws of Refraction कैसे एक्सप्लेन हो पाता है, let us see here. तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट डेरिवेशन है जो पूछी जा सकती है। थ्री मार्क्स और फाइव मार्क्स किसी भी डेरिवेशन में आ सकता है। तो ये देखो, ये हमने इंसिडेंट वेव फ्रंट ए भी दिखाया है, ये ये एक्स वाई रिफ्रैक्टिंग सरफेस है। ध्यान से, जस्ट वेट। ए म्यू वन जो है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रेयर मीडियम का है, ऊपर एयर है, मान नीचे डेंसर है, ग्लास स्लैब है। ये म्यू वन हो गया, ये म्यू टू हो गया। यहाँ पे वेलोसिटी ऑफ लाइट we है, यहाँ पे सी है, ठीक है। तो A B incident wave front है, एक्स वाई हमारा रिफ्रैक्टिंग सरफेस है। तो रे ऑफ लाइट जो है एफ ए आ रही है अलोंग द आई एंगल बना रही है with the normal. After refraction ये along this direction A D जा रही है, रेयर टू डेंसर जा रही है, बेंड्स टुवर्ड्स द नॉर्मल। तो ये एंगल जो है हमारा एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन होगा। इस तरह से ये रे आ रही है बी से सी, वो अलोंग इस डायरेक्शन जा रही है। तो ये बी बी से सी जा रही है, सी से इस डायरेक्शन में जा रही है, rare to denser bends toward the normal.
अगर हम ये माने कि time taken from B to C और ए टू डी सेम है, जो बी सी डिस्टेंस है वो वी वेलोसिटी से ट्रेवल किया गया है रेयर मीडियम के अंदर, जो ए डी डिस्टेंस है वो सी वेलोसिटी, सॉरी जो ए बी सी डिस्टेंस है वो ट्रेवल किया गया है वेलोसिटी ऑफ लाइट से, तो बी सी हो गया C T, C T mean C velocity of light, T time taken. A D जो डिस्टेंस है वो वी वेलोसिटी से सेम टाइम टी में ट्रेवल किया गया है। अगर time taken to by the light secondary wavelet to travel from B to C और A to D is the same, तब हम मान सकते हैं जो सी डी है वो हमारी ट्रू रिफ्लेक्टेड वेवफ्रंट पोजीशन है। अगर ये ट्रू रिफ्लेक्टेड वेवफ्रंट पोजीशन है तो कोई और रे स्टार्ट करें जो पी से क्यू जाए तो क्यू से आर जाए, वो भी उतने टाइम में ट्रेवल कर ले ये पाथ जितने टाइम में बी से सी जाता है या ए से डी जाता है। तो टाइम टी ये वाला देखो, इसके दो हिस्से कर लेंगे, पी से क्यू डिस्टेंस है वो सी वेलोसिटी ट्रेवल हुआ है, तो time is equal T one plus T two, तो टी वन टाइम है वो एयर में है, टी टू टाइम जो है वो मीडियम में है। तो टी टू जो डिस्टेंस है क्यू आर है, ये भी वेलोसिटी से हुआ है। अब इनको सॉल्व, ये कंडीशन सेटिस्फाइड होनी चाहिए। अब हम ट्रायंगल लेंगे, तो हम लगातार वीडियो बना रहे हैं, गले में प्रॉब्लम आ रही है, तो anyhow we will continue before you. In triangle P A Q, ये दिख रही है पी ए क्यू छोटी ट्रायंगल, जो इंसिडेंट वेव फ्रंट ए बी है वो एंगल आई बना रहा है विद एक्स वाई, तो साइन आई निकालेंगे। साइन आ जाएगा P Q over A Q. P Q हमारा परपेंडिकुलर है, ए पी हमारा बेस है, ए क्यू हमारा हाइपोटेन्यूज है। तो यहाँ से पी क्यू की वैल्यू निकाल लेंगे, जैसे हमने Laws of Refraction में भी किया था। अब हम अगली ट्रायंगल लेंगे सी क्यू आर, ये वाली ट्रायंगल, ये वाली, यहाँ मैं डॉट लगा रहा हूँ, ठीक है, ये वाली। इस ट्रायंगल में सी क्यू आर में हम साइन आर लेंगे। ये रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट जो सी डी है वो एक्स वाई सरफेस के साथ small R angle of reflection बना रहा है, तो साइन आर लेंगे Q R over C Q, Q R over C Q, C Q कह लो जो क्यू सी कह लो, एक ही बात है। यहाँ से क्यू आर की वैल्यू निकाल लेंगे, क्यू सी साइन आर. जो क्यू सी है उसको ऐसे लिख सकते हो ए सी माइनस ए क्यू, ये क्यू आर की वैल्यू आ गई, ये पी क्यू की आ गई। ये वैल्यू यहाँ पुट करेंगे इस इक्वेशन में, ये देखो time is equal to P Q की value A Q sine I, Q R की value A C minus A Q into sine R over V. ये सी है, ये वी है, क्योंकि मीडियम दोनों चेंज हैं। रेयर मीडियम वेलोसिटी लाइट को सी मानना है, डेंसर में वी माना है। तो ये ये तीन टर्म्स बन जाएंगी, A C over V, into sine R minus A Q into sine R over V. तो एक स्टेप यहाँ कंडेंस किया गया है, इकट्ठा किया गया है। तो तीन टर्म में से जिनमें ए क्यू आता है फर्स्ट एंड थर्ड तो इकट्ठा किया गया है। तो A Q common sine I over C minus sine R over V plus ये सेकंड टर्म आ गई A C over V into sine R. क्योंकि since time is independent of the position point Q, पहले बताया था ये पॉइंट क्यू यहाँ भी आ सकता है, ये यहाँ से भी रे आ सकती है, यहाँ से, यहाँ से आती है, ठीक है। तो डायग्राम बना, यहाँ क्यू बदल के ऐसे चली जाती है, तो क्यू की पोजीशन चेंज हो सकती है। तो क्यू जो पोजीशन है एक्स वाई रिफ्लेक्टिंग सरफेस पे, वो टाइम पे डिपेंड नहीं करती, तो फिर टाइम का जो कोफिशिएंट है, जो क्यू का कोफिशिएंट है, वो सारा जीरो होना चाहिए। तो ए क्यू जीरो हो नहीं सकता, तो ये पार्ट चल जाएगा sine I over C minus sine R over V should be zero. क्या इतना आपको समझ आ गया है? उम्मीद करते हैं आपको समझ आ गया होगा। डायग्राम थ्री रेज हैं, ए बी इंसिडेंट वेव फ्रंट है, सी डी रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट है, दोनों पैरेलल नहीं होंगे, ठीक है। ये तीन रेज हैं, ये नॉर्मल है एन ए पे, सी पे भी ये नॉर्मल है, इसको भी नॉर्मली कहते हैं एन। तो ये डिस्टेंस सी टी है, ये डिस्टेंस ए से डी जो है वी टी है, V velocity of light in denser medium, ठीक है। ये डेंसर मीडियम है, ये रेयर मीडियम है। इस तरह से हमने डायग्राम को याद रखना है। उम्मीद है यहाँ तक का आर्टिकल बच्चों आपको समझ आ गया होगा। इसका अब हम सेकंड पार्ट देख रहे हैं। हम बिना एडिटिंग के जैसे भी मुझसे आर्टिकल हो पा रहा है मैं आपको करके भेज रहा हूँ, तो मेरे कंसेप्ट के ऊपर फोकस प्लीज करें, ठीक है। तो फोकस डायग्राम के ऊपर ना करके मेरी आवाज के ऊपर फोकस करें प्लीज। जो मैं बोलना चाह रहा हूँ वो ध्यान से सुन लें, ठीक है, ताकि डेरिवेशन आपके दिमाग में आ जाए। तो इसके आप हम आगे इसको जीरो पुट करेंगे, उसके बाद देखेंगे कि क्या आंसर आता है। जस्ट वेट, वेट कर लें। ये टॉपिक हमने कहाँ से लिया था, ये देखो। अब हमने क्या करा था पिछले वाले आर्टिकल से, पेशेंस, कोई प्रॉब्लम नहीं है, दो मिनट में होने वाला है आर्टिकल। पीछे वाले आर्टिकल में याद करो क्या आया था, sine i over sine r, वो पार्ट इक्वल जीरो हो गया ना, तो sine i over C, sine r over C equal to sine r over V है। तो ये पार्ट आपको दिख नहीं रहा, जस्ट वेट, अगर दिख सके तो ये देखिए, ये देखिए, चलिए sine r over C is equal to sine r over V, sine i over sine r equal to C over V. ये हमारा स्नेल्स लॉ ऑफ Refraction है। Sine i over sine r को कहते हैं म्यू, म्यू। तो टैब काम नहीं कर रहा तो माउस से ही चला रहे हैं। म्यू क्या है? Refractive index of the denser medium with respect to rare. Refractive index ये उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है जिसमें लाइट रिफ्रैक्ट होने के बाद जाती है। तो ये refractive index of medium number two with respect to medium number one है, equal to C over V. ठीक है, ये सी ओवर वी यही हमारा स्नेल्स लॉ है, सी ओवर वी। ये sine i over sine r भी इक्वल टू म्यू, ठीक है। ये सी और वी को भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहते हैं। Velocity of light in air और velocity of light in medium को भी म्यू कहते हैं। तो ये म्यू हो गया, sine i over sine r वैसे का वैसा ही आ गया, जैसे मर्जी याद कर लें आप। तो refractive index equal to sine i over sine r, यही हमारा स्नेल्स का सेकेंड लॉ है। और फर्स्ट लॉ क्या है? फर्स्ट लॉ है incident ray, refracted ray and normal all lie in one plane. उम्मीद है बच्चों समझ आ गया होगा। तो कंटेंट पे जाना है, कंटेंट, कंटेंट समझ रहे हो, टॉपिक, टॉपिक को देखना है ध्यान से, मैं जो भी बोल रहा हूँ क्या समझ आ रहा है, ठीक है। तो कोशिश है कि आ जाएगा आपको। तो इस तरह से हम Laws of Refraction को एक्सप्लेन कर सकते हैं। डायग्राम बनाएं, Huygen प्रिंसिपल के पूरे पॉइंट्स लिखें, डायग्राम में इंसिडेंट वेव फ्रंट दिखाएं, रिफ्रैक्टेड वेव फ्रंट दिखाएं, उनकी पोजीशन दिखाएं, उनके एंगल दिखाएं। फिर हम साइन आई निकालें, फिर साइन आर निकालें, फिर वो टाइम टेकन कंडीशन के अंदर जाएं, टाइम की टाइम में वैल्यू पुट करें, ठीक है। जो क्यू की पोजीशन है वो टाइम पे डिपेंड नहीं करती, तो वो ए के वो ऑप्शन जीरो पुट कर दें, वहां से sine i over sine r आ जाएगा, इक्वल टू म्यू बन जाएगा, equal to C over V बनेगा। तो, तो ये बहुत इजी मेथड है, आपको आर्टिकल याद हो जाएगा स्नेल्स लॉ। तो ये थ्री मार्क्स की डेरिवेशन भी आ जाएगी, तो थ्योरी को थोड़ा कंडेंस कर लेना है, मैथ्स ज़्यादा लिखना है, डायग्राम क्लियर करनी है। अगर फाइव मार्क्स का आता है तो थ्योरी भी साथ में डिटेल में लिखनी होती है। उम्मीद है बच्चे समझ आ गया होगा। Thank you very much. अब लास्ट डेरिवेशन जो हमारी बची है diffraction at a single slit, वो वीडियो लेक्चर नंबर एट में आने वाली है। तो एट वीडियो लेक्चर्स के अंदर या एक लेक्चर और देंगे नाइन के अंदर, सारी हमारी Wave Optics वन मार्क्स थ्री मार्क्स और फाइव मार्क्स की डेरिवेशन से कंप्लीट हो जाएगी। उम्मीद है कि इसमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पेपर में प्रीवियस ईयर्स के हिसाब से आने ही चाहिए, आ जाएंगे, अच्छे से लिख लिख के रिवीजन कर लें।